नमस्कार मित्रों, 2022 में 13 देशों ने मिलकर एक मीटिंग की थी जिसमें उन लोगों ने ये बातें की थी कि टाइगर्स की प्रजाति को किस तरह से बचाया जा सके और उनकी आबादी को किस तरह से 2023 तक डबल किया जा सके। और ये 13 देश जिन्होंने मीटिंग की थी वो थे Bangladesh, Bhutan, Cambodia, China, Bharat, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Nepal, Russia, Thailand और वियतनाम। दोस्तों ये सभी 13 देश वो देश है जहां पर आप सभी को टाइगर्स की अच्छी खासी आबादी जो है वो देखने को मिलेगी। पर आखिर क्यों टाइगर जैसे एक खतरनाक प्रजाति वाले जीव को बचाने के लिए इस दुनिया के कई सारे देश जो है वो आज के समय में इतनी ज्यादा मेहनत कर रहे हैं। और खास करके वो 13 देश जिन्होंने TIGERS KO BACHANE के लिए एक मीटिंग की थी, वो मीटिंग जो थी वो थाईलैंड और ग्लोबल टाइगर इनिशिएटिव ने ऑर्गेनाइज की थी। पर आखिर क्यों दोस्तों, आइए हम सभी लोग साथ में मिलकर जानते हैं और समझते हैं इस चीज को। दोस्तों सबसे पहले तो ये कहा जाता है कि अगर टाइगर्स की प्रजाति इस विश्व से विलुप्त हो गई तो फिर कई सारी देशों के इकोसिस्टम जो है जहां पर टाइगर्स रहते हैं वो पूरी तरह से बर्बाद हो जाएगी। असल में कहा यह जाता है कि जब भी किसी जीव की प्रजाति विलुप्त होती है तो फिर वो अपने पीछे कुछ निशान छोड़ कर जाते हैं, जिसका असर हमें पूरे के पूरे इकोसिस्टम पर देखने को मिलता है। असल में दोस्तों अगर टाइगर्स की प्रजाति विलुप्त हो जाती है तो फिर सबसे पहला असर हमारे ऊपर ये पड़ेगा। टाइगर इस विश्व की उन प्रजाति में से है जो सभी के सभी जंगली जानवरों की प्रजातियों को बचा कर रखते हैं, वहीं पे ये जंगलों की सभी की सभी प्रजातियों को भी एकदम बराबरी में रखते हैं। दोस्तों टाइगर जो है वो एक और बहुत ही महत्वपूर्ण काम करता है इकोसिस्टम के दूसरे सभी तरह की प्रजातियों के लिए खाने को बराबर करके। दोस्तों आप सभी को समझाने के लिए हम एक उदाहरण देते हैं। अगर जंगल में कभी भी शाकाहारी या फिर मांसाहारी इन दोनों में से किसी की भी प्रजाति जो है वो कम ज्यादा होती रही तो फिर उस जगह का जो है वो विनाश हो सकता है। और टाइगर जो है वो इन दोनों तरह के जीवों का शिकार करके एकदम जंगल के खाने को भी और जंगलों की प्रजातियों को भी एकदम बैलेंस करके रखता है। दोस्तों टाइगर के ना होने की वजह से हमें कई सारी शिकारी प्रजातियों में भी कई बड़े बड़े बदलाव देखने को मिलेंगे, जैसे कि वनस्पति की अत्यधिक खपत की वजह से हमें कई सारी शिकारी प्रजाति जो है वो हमारी बस्तियों में आकर शिकार करने लग जाएंगे। यहाँ तक कि टाइगर जो है वो जंगलों के जीवन को बचाने के लिए नहीं बल्कि हम मनुष्यों के जीवन को बचाने के लिए भी एक बहुत ही बड़ा काम करते हैं। जैसे कि टाइगर्स के ज्यादातर इलाकों में आपको एग्रीकल्चरल जमीन जो है वो देखने को मिलेगी, क्योंकि वो अपने इलाकों में कभी भी किसी और तरह के जानवर को कभी आने नहीं देते और अगर वे आ जाते हैं तो फिर वह उनका शिकार कर देते हैं। दोस्तों टाइगर को एक ऐसा जीव माना जाता है जो सिर्फ जमीन पर ही नहीं बल्कि पानी पर भी अपना राज जमाए रखते हैं, अपने इलाकों की नदियों पर। टाइगर के इलाकों के नदियों में आपको कभी भी किसी और तरीके का जानवर जो है वो देखने को नहीं मिलेगा। यहाँ तक कि टाइगर्स को तो कई बार मगरमच्छों का शिकार करते हुए भी देखा गया है, जिसकी वजह से उनकी नदियों का पानी जो है वो ज्यादातर शुद्ध ही रहता है। और टाइगर इस तरह से शुद्ध पीने लायक पानी और इरिगेशन पानी को बचा कर रखते हैं और इसी का इस्तेमाल जो है वो बाद में मनुष्य करते हैं, यानी कि हम अपने ही जरूरतों के लिए। दोस्तों हमने ये तो जान लिया है कि अगर टाइगर ना हो तो फिर किसी भी जंगल के इकोसिस्टम पर क्या असर पड़ता है और वहीं पर इकोसिस्टम पर असर पड़ने की वजह से हम मनुष्यों पर भी उसका क्या असर पड़ सकता है। पर टाइगर आज के समय में जिन भी देशों में वो उनकी देशों की इकोनॉमी को किस तरह से बचा कर रखते हैं, आइए दोस्तों हम ये भी जान लेते हैं। टाइगर्स इस विश्व की सबसे बड़ी बिल्लियों की प्रजातियां होने के साथ ही इस विश्व के जंगलों की सबसे बड़ी प्रेडेटर भी है।
जो कि जंगलों के दूसरे पशुओं का शिकार करके जंगल का मल्टीट्यूड जो है वो एकदम बैलेंस में रखते हैं। और आप बस अब एक बार ये सोचिए कि किसी भी जंगल में मांसाहारी शिकारियों की बजाय शाकाहारी शिकारियों की प्रजातियां अगर बढ़ने लग गई तो उस जंगल का क्या होगा। हो सकता है कि कुछ समय के लिए वो जगह जो है वो शाकाहारी जीवों के लिए स्वर्ग से भी ज्यादा सुंदर हो जाए, पर उसके बाद क्या? क्योंकि किसी भी जगह में किसी भी तरह की प्रजाति की आबादी बढ़ने का मतलब ये भी होता है कि हमें उधर उतने ही रिसोर्सेज की जरूरत भी पड़ने वाली है, और उन सभी रिसोर्सेज का शाकाहारी जीवों के लिए इस्तेमाल करने का मतलब ये भी होता है कि धीरे धीरे वहां पर की हरी जमीन जो है वो खत्म हो जाएगी। और यही सब होने से हमें ज्यादातर बचाते हैं TIGERS, क्योंकि TIGERS जो है वो ज्यादातर शाकाहारी जीवों का शिकार जो है वो करते हैं। और दोस्तों TIGERS जो है वो हमारे देश की इकोनॉमी को भी बचाने में बहुत ही बड़ा योगदान देते हैं, क्योंकि किसी भी देश का वन बाई थर्ड एरिया यानी कि 33% फॉरेस्ट एरिया ही होना चाहिए। और दोस्तों इसी काम को पूरा करने के लिए TIGERS जो है वो हमारी मदद करते हैं, क्योंकि कोई भी इंसान जो है वो अपने देश का 33% फॉरेस्ट एरिया जो है वो पूरी तरह से मेंटेन करके नहीं रख सकता है। और इसी तरह से TIGERS जो है वो जंगल की रक्षा करके 656 बिलियन का इकोनॉमिक वैल्यू जो है वो बचाते हैं। और दोस्तों यही वो कारण है जिसकी वजह से आज इस विश्व के ज्यादातर देश जो है वो TIGERS KO BACHANA चाहते हैं। पर इस सब के साथ ही एक नया सवाल जो है वो उभर के आता है कि आज के समय में TIGERS की जनसंख्या जो है वो 4500 ही क्यों रहकर रह गई है। पर दोस्तों TIGERS की आबादी का कम होने का कारण और कोई नहीं बल्कि हम इंसान ही हैं, क्योंकि बीते हुए कुछ समय में हमने इनका इतना ज्यादा ही शिकार किया है कि आज के समय में हमें इनके शिकार के ऊपर बैन लगा दिया गया है कई सारी कंट्रीज में। और आज के समय में TIGERS को सिर्फ इस वजह से बचाया जा रहा है क्योंकि ये खूंखार और खतरनाक होने के साथ ही कितना ज्यादा सुंदर और पूरे विश्व में कितना ज्यादा लोकप्रिय है, ये बात हम सभी लोग बहुत ही अच्छी तरह से जानते हैं। और इनकी इसी कमाल की लोकप्रियता की वजह से हमें आज भी कई सारे देशों में TIGERS को बचाने के लिए कई सारे आंदोलन जो है लोगों के द्वारा आज भी किए जाते हैं। और इन सभी कारणों की वजह से पूरे विश्व में TIGERS को बचाने के लिए हर साल 80 मिलियन डॉलर का खर्चा किया जाता है ताकि ये सभी बचे रहें। पर दोस्तों अब आप अपने विचार जो है वह हमारे कमेंट सेक्शन में हमें यह लिखकर बताएं कि आपके हिसाब से बाघ जो है क्या सच में हमारे पर्यावरण के लिए इतना ज्यादा जरूरी है और आपको बाघ भी खुद को कैसा लगता है।